किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 2022 की प्याज की तेज़ी मंडी रिपोर्ट के बारे में। प्याज को रोकना चाहिए या बेचना चाहिए। जैसा कि दोस्तों, अभी जिन किसान भाई लोगों ने प्याज की खेती की है, वह प्याज की फसल अब करीबन साठ से सत्तर दिन की अवस्था में चल रही है और कुछ किसान भाई लोगों ने बारिश के मौसम में लेट बुआई की थी, उन किसान भाई लोगों की प्याज की फसल पूर्णतः पक चुकी है। और जिन किसान भाई लोगों ने बारिश के मौसम में प्याज की बुआई की थी, वह प्याज की फसल भी कुछ किसान भाई लोगों ने बेची है तो कुछ अभी भी रखी हुई है। तो आपको आगे चलकर प्याज के भाव में कितनी तेज़ी देखने को मिलेगी, क्या तेज़ी मंडी रिपोर्टें रहने वाली है, सब कुछ हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों, आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी जरूर करें। जैसा कि दोस्तों, अगर हम प्याज के भाव की बात करें तो अभी मंडियों में प्याज का भाव पंद्रह रुपये के आसपास बिक रहा है। आगे चलकर आपको प्याज के भाव में तूफानी तेज़ी देखने को मिल सकती है, लेकिन अगर सरकार प्याज के निर्यात को मंजूरी दे देती है तो आपको आगे चलकर प्याज के भाव में तेज़ी और भी देखने को मिल सकती है। अभी जिन किसान भाई लोगों ने रबी सीजन में प्याज की बुआई की थी, रबी सीजन में प्याज की खेती में भी अभी रोग रोग बहुत ही चलने लग गया है। रोग की बात करें तो इसमें जो पत्ते होते हैं वो अपने आप सड़ रहे हैं, पत्तों में पीलापन की समस्या बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रही है। अगर आगे चलकर अफीम की फसल में जैसे पिछले साल की जैसे जलेबी रोग आ गया और प्याज की फसलों में ज़्यादा रोग आ जाने के कारण प्याज का उत्पादन नहीं हो पाया, तो आगे चलकर आपको प्याज के भाव में जोरदार से जोरदार तेज़ी देखने को मिलेगी। आगे का अनुमान लगाना बहुत ही कठिन है, लेकिन जो हमारा अनुमान और जो हमने कुछ व्यापारी से बात की थी कि रबी सीजन में प्याज के प्याव क्या रहने वाले हैं, तो उन्होंने बताया कि आने वाले समय में प्याज के भाव में तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि जो रबी सीजन में प्याज की बुआई होती है वह लाल पत्ती वाले प्याज की बुआई की जाती है। वो लाल पत्ती वाले प्याज होते हैं उसका अगर स्टोर करना है तो बहुत ही लंबे समय तक उसका स्टोर किया जा सकता है। लाल प्याज की बुआई करने के बाद अगर आप छः महीने तक भी प्याज का स्टोर करते हैं तो वह स्टोर रह जाता है, लेकिन उसका भंडारण हवादार स्थान पर करना बेहद ज़रूरी होता है और उसमें पानी पानी नहीं आना चाहिए, उसमें नमी नहीं बना रहना चाहिए। तो आप जो पीली पत्ती का प्याज होता है उसको अधिक समय तक रोक सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं आगे आने वाले समय में प्याज का भाव क्या रहेगा। अगर प्याज में किसी भी प्रकार की रोग आ जाता है या प्याज का उत्पादन कम होता है और सरकार अगर प्याज के भाव को मंजूरी दे देती है, प्याज बाहरी देशों में निर्यात होने लग जाता है और प्याज का आयात नहीं हो पाता है, तो आपको आगे चलकर प्याज के भाव में ज़ोरदार तेज़ी देखने को मिलेगी। अगर आपने प्याज की खेती की है तो आप प्याज को भाव आने पर ही बेचिए, अन्यथा आप प्याज को ना बेचिए। कम भाव में आप बेचते हो तो आपके फसल का खर्चा भी नहीं निकल पाता है, तो आपको घाटा भी उठाना पड़ सकता है। इसलिए दोस्तों, प्याज को बेचने और ख़रीदने और बुआई करने का निर्णय स्वयं के विवेक से ज़रूर लेवे। अगर आपको कोई दवाई की जानकारी चाहिए तो आप हमें बता सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय।